साथियों नमस्कार, मैं रमाशंकर और आप देख रहे हैं बीके न्यूज़। और आप हमारे चैनल BK24 NEWS को सब्सक्राइब करें और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। और आज खास चर्चा होगी mohit sharma से, जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं और तमाम जो है आप तमाम सोशल साइटों पर आप इनको देखते हैं। mohit sharma जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी, मैं आपका और आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ।
कांग्रेस के तमाम नेताओं पर लगातार एफआईआर हो रही है।
देखिए, मैं इसके अंदर आवाज़ उठाने पर लोगों को जेल के अंदर बंद कर दिया जाता है, ये हर दौर का रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि आप तो पत्रकार हैं, इस देश के अंदर पत्रकारों की भी आवाज़ को दबाने का लगातार प्रयास किया जाता है। सोशल मीडिया के कई यूट्यूब चैनलों को ब्रॉडकास्ट मैनेजमेंट के द्वारा बंद कर दिया जाता है। सरकार के द्वारा उन चैनलों पर लगाम कसने के लिए जो मोदी सरकार को गलत दिखाने का काम करते हैं, मोदी सरकार की जो गलत नीतियां हैं उनको दिखाने का काम करते हैं, तो उन यूट्यूब चैनलों को भी बंद कर दिया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि इस दौर के अंदर बोलना बड़ा ही मुश्किल काम हो गया है, बड़ा ही कठिन काम हो गया है। हमारे देश के प्रधानमंत्री जी सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलने का काम करते हैं, कोई सरकार की खिलाफत करे तो उसको जेल में डलवाने का काम करते हैं, मुकदमों के जरिए, केस के जरिए लोगों की आवाज़ को दबाने का प्रयास करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जब हमने आज़ादी गोरों से ले ली तो हमें चोरों से लेने में वक्त नहीं लगेगा, समय नहीं लगेगा, ली जाएगी जल्द।
तो क्या
और मैं पूछना चाहता हूं कि क्या किया आखिर आपने इस देश के लिए? मेरा सवाल यही है। देश के प्रधानमंत्री जी फौजी की बात करेंगे, किसान की बात करेंगे, मैं पूछना चाहता हूं पहले ही कि आपने क्या किया इस देश के लिए, इस देश के किसान के लिए, इस देश के फौजी के लिए? आपको जवाब देना होगा। आपकी सरकार के राज में साढ़े सात सौ से ज़्यादा किसानों की हत्या हुई, आपकी सरकार के राज में हमारे सरहद पर जवान शहीद हो रहे हैं, आपकी सरकार के राज में हरियाणा जल रहा है, आपकी सरकार के राज में मणिपुर में देश की बेटियों को निर्वस्त्र किया जा रहा है। देश के प्रधानमंत्री जी फिर बेटियों की बात करेंगे। जब प्रधानमंत्री बेटियों पर, महिलाओं पर चर्चा करेंगे तो मैं देश के प्रधानमंत्री जी से पूछना चाहता हूँ कि जब बेटियों की और आप महिलाओं की बात कर रहे हो तो आप एक सवाल का जवाब दीजिए कि आप मणिपुर क्यों नहीं गए? मणिपुर के अंदर जब बेटियों को निर्वस्त्र किया गया तब आप क्यों नहीं गए मणिपुर जाकर? आपने मणिपुर का जायजा, हालात का जायजा क्यों नहीं लिया? मैं पूछना चाहता हूं देश के प्रधानमंत्री जी से कि पिछले पाँच वर्षों में दो लाख पचहत्तर हज़ार जो बच्चे गायब हुए हैं, जिसका डाटा जो है, आंकड़ा जो है वो union minister of women and child development को संसद में बताया गया, उसके बावजूद भी आपने उस पर कार्रवाई क्यों नहीं करी? और हरियाणा में मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार पाँच सौ बारह जो बच्चे गायब हुए हैं उनमें से एक हज़ार पाँच सौ दो जो हैं वो महिलाएं हैं। जब एक हज़ार पाँच सौ दो महिलाएं गायब हो गईं तो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी जो महिलाओं की बात कर रहे हैं वो इस पर चर्चा क्यों नहीं करते हैं? तो माननीय बीके जी, तो इस देश के लोग जो हैं वो याद करते हैं तो भगत सिंह को, राजगुरु को, अशफाकुल्ला खान को। लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ उन चड्डी गैंग वालों से, उन हाफ निक्कर वालों से, अब हाफ निक्कर से जो फुल पैंट पर आ गए, जो इस देश में मुसलमान के प्रति नफरत रखते हैं, मुसलमान के प्रति अपने मन में द्वेष रखते हैं, उनसे एक चीज़ पूछना चाहता हूँ कि क्या उनको पता है कि उन्नीस सौ उनतीस के अंदर जब भगत सिंह ने केंद्रीय सभा के अंदर बम फेंकने का काम किया था, यानी असेंबली में बम दागा था, उस वक्त पे उनके परिवार के सदस्यों को कोई भी अपने घर में रखने को तैयार नहीं था।
उस वक्त पर जो लोग उनसे बात किया करते थे उन लोगों ने भी उनसे दूरी बना ली। उस वक्त पर अगर भगत सिंह के परिवार को किसी ने अपने घर के अंदर रखने का काम किया तो उसका नाम था मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी, जिन्होंने भगत सिंह के परिवार को एक महीने अपने घर के अंदर जो है वो पनाह देने का काम किया, आश्रय देने का काम किया। उस वक्त पर कोई संगी नहीं था जिन्होंने उनके परिवार को पनाह दिया या आश्रय दिया। जी
तो क्या लगता है, जैसे आपने तमाम मुद्दों की बात करी, मणिपुर है, मेवात है या बेरोजगारी है महिलाओं, तो ये प्रधानमंत्री जी के भाषण में शामिल हो सकते हैं?
बिल्कुल नहीं हो सकते जी। प्रधानमंत्री के भाषण में अगर ये सब चीज़ें शामिल हो, हमारे देश के प्रधानमंत्री जी जो हैं, मैं आपको बता दूं, एक तरीके से डरपोक प्रधानमंत्री हैं। बोलना नहीं चाहिए, मुकदमे हो रहे हैं आज की डेट में, लेकिन मैं आपको बताऊं जी बीके भाई, मैं आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से देश दुनिया को बताना चाहता हूं कि हम इस देश में जब भगत सिंह की बात करते हैं तो हम मौत से नहीं डरते और मौत की परवाह भी नहीं करते। हम इस देश से, इस देश की मिट्टी से बेहद प्रेम करते हैं। इस मुल्क के लिए हम अपनी जान, अपना सर्वस्व, सब कुछ न्योछावर करने को तैयार हैं। लेकिन जब बात हमारी मातृभूमि की आएगी तब हम इस देश के अंदर रहने वाले लोगों का बिल्कुल भी बिना बात की कभी खून नहीं बहा सकते। लेकिन हमारे देश की सरकार हमारे देश को लड़ाने का प्रयास करती है। मैं पूछना चाहता हूं कि इस देश के अंदर एक बार कोई एमएलए बना, एक बार कोई एमपी बना तो एक बार की पेंशन, दो बार बना तो दो बार की पेंशन, तीन बार बना तो तीन बार की पेंशन। लेकिन आप सोचिए हमारे देश के अंदर फौजी भाइयों की पेंशन बंद कर दी। आज़ादी के इन छिहत्तर सालों में हमने देश को क्या दिया? एक व्यक्ति थे माननीय मुलायम सिंह यादव जी, जिनका आज मैं आज़ादी के छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर उनको दिल से सैल्यूट करता हूं। माननीय स्वर्गीय श्री मुलायम सिंह यादव जी को याद करते हुए यही बात मैं कहूँगा कि उन्हीं की वजह से हमारे देश के जो जवान हैं उनका जो पार्थिव शरीर है वो घर पर आ पाता है। इससे पहले पार्थिव शरीर घर पर नहीं आया करता था। आपको तो अच्छी तरीके से पता है, आप तो इतिहास के बड़े जानकार हैं, आपको पता भी है जी।
लेकिन लेकिन सवाल ये है कि जो मोदी सरकार की उपलब्धियां हैं वो लगातार भाजपा के लोग चारों तरफ जनता को जा जा के बता रहे हैं।
जी। देखिए माननीय बीके जी, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, आपके चैनल के माध्यम से मैं पूछना चाहता हूं कि सरकार ने क्या बनाया? जब 200 साल अंग्रेजों की हुकूमत के बाद इस देश को आज़ादी मिली, उस वक्त पर इस देश में सुई तक बाहर से आया करती थी। सब कुछ पिछले पूर्व प्रधानमंत्रियों ने, पिछली सरकारों ने इस देश में बनाने का काम किया। आज खेती से लेकर सुई से लेकर हर चीज़ परमाणु बम तक हमारे देश के अंदर बनता है, स्वयं बनता है। लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ कि आपने क्या बनाया? पिछली सरकारों ने आईआईटी बनाई, एम्स बनाया, इसरो जैसी बड़ी बड़ी संस्थाएँ बनाई, आपने क्या बनाया? आपने शौचालय बनाए, आपने राम जन्मभूमि का विवाद के नाम पर लोगों को लड़ाया, आपने स्लोगन दिए कि काशी और मथुरा तो अभी झांकी है, अयोध्या तो अभी झांकी है, काशी और मथुरा अभी बाकी है। आपने इस नाम पे लोगों को विवाद कराया, आपने लोगों को लड़ाया, आपस में विवाद पैदा किया। मैं एक ही बात कहता हूँ जी, इस देश के अंदर ये सरकार की अनपढ़ता का होना सबसे बड़ा प्रमाण है। जो व्यक्ति, जो सरकार इस देश के अंदर किताबों पर टैक्स लगा दे और फिल्मों को टैक्स फ्री कर दे, वो सरकार की अनपढ़ता को प्रदर्शित करने का काम करता है, इस देश के अनपढ़ जाहिल और गवार नेताओं को प्रदर्शन करने का काम करता है। मैं आपको बता दूं कि नौ साल के अंदर अगर नरेंद्र मोदी जी में दम है तो मोदी जी अपने काम के नाम पर वोट मांग के दिखाएं, मंदिर और मस्जिद के नाम पर नहीं।
लेकिन
लेकिन मोदी जी में दम ही नहीं, वो तो मंदिर और मस्जिद के नाम पर ही वोट मांगते हैं।
लेकिन मोहित जी, सवाल ये है कि जिस तरह मध्य प्रदेश में प्रियंका गांधी ने जो कहा पचास परसेंट कमीशन की बात को लेकर, उसमें JairamRamesh जी हैं, कमलनाथ जी हैं, अरुण यादव जी हैं, तमाम और नेता, इकतालीस एफ आई आर हो चुकी हैं अब तक।
देखिए, मैं आपको बताऊं, जब कमीशन की बात आती है तो सबसे पहले मैं उस वक्त मैं आपको लेके जाऊंगा जब भारत देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री स्वर्गीय श्री चौधरी चरण सिंह थे। स्वर्गीय श्री चौधरी चरण सिंह के टाइम पे एक बार चौधरी चरण सिंह जी किसान का भेष धारण करके एक पुलिस स्टेशन में अपनी खोई हुई गाय की एफआईआर लिखवाने के लिए चले गए। तो पुलिस वाले से कहते हैं कि भाई मेरी एफआईआर दर्ज कर ले। पुलिस वाला कहता है कि जी एफआईआर तो दर्ज हो जाएगी लेकिन उसमें रिश्वत लगेगी। जब रिश्वत की बात आती है और एफआईआर की जब बात आती है कि एफआईआर तो दर्ज हो जाएगी तो चौधरी चरण सिंह जी खुश होते हैं, लेकिन जब रिश्वत की बात आती है तो दिल को उनके ठेस पहुंचती है। किसान का भेष बनाकर चले जाते हैं चौधरी चरण सिंह जी। उसके बाद में चौधरी चरण सिंह जी क्या करते हैं, वो उस एफआईआर के लिए पैंतीस रुपये उनसे पुलिस वाले की से रिश्वत तय होती है। वो पैंतीस रुपये के बाद में जब उनसे पुलिस वाला एफआईआर लिखने के बाद में कहता है कि अंगूठा लगाओगे चच्चा या साइन करोगे, वो कहता है कि भाई हस्ताक्षर करेंगे। तो जब चौधरी चरण सिंह हस्ताक्षर करते हैं तो वो पुलिस वाला जो है वो देख के हिल जाता है। उस वक्त पे चौधरी चरण सिंह पूरे उस पुलिस वाले सहित पूरे थाने को सस्पेंड कर देते हैं। तो आप अंदाज़ा लगाइए माननीय बीके जी, उस वक्त पर इस देश में कमीशन हुआ करता था, घोटाला हुआ करता था, तो क्या आज नहीं हो रहा होगा? बिल्कुल हो रहा है। एक आम आदमी अगर एक एफआईआर भी लिखवाने जाए तो उसको तकलीफों का सामना करना पड़ता है, घोटालों का सामना करना पड़ता है। ये जो हाईवे गिर रहे हैं, ये जो ब्रिज गिर रहे हैं, ये जो रोड हादसे हो रहे हैं, जो अस्पताल में मरीजों को दवाई नहीं मिल रही है, जो इस देश के अंदर लोगों को रोटी नहीं मिल रही, रोजगार नहीं मिल रहा, लोगों को जो ट्रेन की टिकटें बढ़ाई जा रही हैं, पेट्रोल और डीजल का दाम बढ़ाया जा रहा है, ये किस लिए? ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि देश आज महंगाई से जूझ रहा है, घोटालेबाज देश में घोटाला कर रहे हैं, नेता दिन प्रतिदिन अमीर होते जा रहे हैं, उनका बिजनेस, उनका व्यवसाय बढ़ता जा रहा है, देश की जनता दिन प्रतिदिन गरीब होती जा रही है। तो इस बात को कहना कि आज देश के अंदर घोटाला हो रहा है तो ये गलत नहीं होगा, बिल्कुल जायज़ है।
तो क्या जन, मध्य प्रदेश की जो जनता है उसके पास क्या मैसेज जाएगा जब कांग्रेस के नेताओं पर एफ आई आर हो रही है, तो जनता के पास क्या मैसेज जाएगा?
देखिए, मैं, मैं आपको बता दूं कि कोई मुकदमे हो जाने से ये नहीं होता कि हम आरोपी साबित हो गए। मुकदमा करने का हक और अधिकार, एफआईआर का अधिकार इस देश के अंदर सभी को है। आप कल को अगर मेरे ऊपर एफआईआर दर्ज करा दीजिए, मैंने आपको मारा है, तो एफआईआर तो दर्ज हो जाएगी, मुकदमा भी मेरे ऊपर दर्ज हो जाएगा। लेकिन जो देश की न्यायपालिका है, न्यायपालिका के समक्ष जब तक मेरे ऊपर आरोप साबित नहीं हो जाते उससे पहले मैं दोषी नहीं हूँ। जब तक मेरे ऊपर दोष साबित नहीं होगा उससे पहले मैं दोषी थोड़ी कहलाया जाऊंगा। तो आपने तो मुकदमा लगा दिया, आप मुकदमे लगते रहते हैं और मुकदमे चल भी रहे हैं, राजनेताओं के ऊपर मुकदमे लग रहे हैं, हर दौर में लोगों के ऊपर मुकदमे लगे हैं, लोगों ने देश के लिए फांसी खाई है, तो मुकदमे तो बहुत छोटी सी चीज़ है।
तो क्या माना जाए कि कांग्रेस की छवि खराब करने के लिए सब हो रहा है?
देखिए, छवि को खराब नहीं है तो छवि सुधारने का काम हो रहा है। जब मुकदमे लगेंगे तो हीरो बनता है आदमी। भगत सिंह जेल गए, हीरो बने, इस देश के आइडियल हैं, इस देश के नौजवानों के आइडियल हैं, फांसी का फंदा चूमा तो मैं उनको समझता हूँ कि वो तो एक आप ये समझिए कि साक्षात एक ऐसे इस देश के लिए एक ऐसे मैसेंजर थे, इस देश के लिए एक ऐसे योद्धा थे जिन्होंने देश के लिए अपना सर्वोच्च न्यौछावर कर दिया। और ऐसे भारत माँ के वीर सपूतों को आज करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। शहीद आजम भगत सिंह हो, अशफाकुल्ला खां हो, राजगुरु हो, वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई हो, सबको जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।
साथियों, ये थे mohit sharma जिन्होंने बेबाकी से अपनी बात को रखा और तमाम मुद्दों पर समय समय पर mohit sharma बोलते रहते हैं। और आज जो मध्य प्रदेश का मुद्दा चल रहा है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस की जिस तरह से छवि को धूमिल करने के लिए प्रयास किया जा रहा है, लेकिन mohit sharma का कहना है कि इससे कांग्रेस की छवि में निखार होगा और पूर्ण बहुमत से कांग्रेस की सरकार मध्य प्रदेश में बनेगी। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।